नमस्कार, Superfast Futures में आपका स्वागत है। मैं हूं डिम्पी कालरा। एक क्लोजिंग एडिशन है और इस क्लोजिंग एडिशन में हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि आज जो सीरीज की शुरुआत हुई दिसंबर की, उसमें कैसे ट्रेड लिया जाए, कौन से सौदों को भी छोड़ दिया जाए, किन सौदों को प्लस करें। देखिए, आपने दिन भर में कुछ ना कुछ ट्रेड जरूर लिया होगा। हमारी कोशिश है कि जो एक्टिव ट्रेड्स हैं, एक्टिव सौदे हैं वादा के, उसके बारे में ज़्यादा से ज़्यादा एनालिसिस करके आपके सामने रखें, ताकि आप एक फैसला आपका अगर नहीं ले पा रहे हैं, कहीं भी थोड़ा कंफ्यूजन है तो उसको थोड़ा सा कम कीजिए और क्लैरिटी की तरफ बढ़ें। हमारा ऑब्जेक्टिव बिल्कुल साफ है। हम आपके सामने सारा का सारा डाटा एनालिसिस करके आपके सामने राय रखते हैं। इसलिए हर रोज अपने साथ मेहमान जोड़ते हैं, उनसे ये पूछते हैं कि कैसे ट्रेड लेना चाहिए, क्या करना चाहिए बाजार के अंदर। अगर आपके पास सौदा होता है तो आपको सलाह मिल जाती है, नहीं होता तो आपको टिप मिल जाती है। तो ये हमारी कोशिश रहती है कि बेहतर से बेहतर रिसर्च करके हम आपके सामने डाटा उतारें। इसलिए देश का नंबर वन शो है ये एफ एंड ओ का, जो ठीक बाजार बंद होने से एक घंटा पहले हम लेके आते हैं आपके सामने। और हमारे मेहमानों की भी कोशिश ये होती है कि ज़्यादा से ज़्यादा बेहतर शेयर आपके सामने उतारें। खैर, एक बार ज़रा बाजार का हालचाल देख लीजिए। आज मार्केट में ज़्यादा दिलचस्पी आपको होगी नहीं, कम से कम इंडेक्स के लिहाज से। एक तो विक्स वैली पाँच परसेंट ऊपर है। कल की तेज गिरावट से हम सदमे से ऊपर नहीं आ पा रहे हैं कि दस हज़ार तीन सौ कल मार्केट ने कैसे तोड़ दिया। कल जब शाम को fiscal deficit की खबर आई दोपहर में, तो उसने बाजार का मूड काफ़ी बिगाड़ दिया और ये मूड ऐसा बिगड़ा कि आज दिन भर हम कोशिश कर रहे थे कि दस हज़ार तीन सौ किसी तरह से पुल बैक में मिल जाए, नहीं मिल रहा, बल्कि दस हज़ार दो सौ को भी तोड़ने की तैयारी हो रही है। अभी पच्चीस अंकों की गिरावट के साथ Nifty डॉट दस हज़ार दो सौ पे ही कामकाज कर रहा है। Nifty की दस हज़ार की पुट में सबसे ज्यादा खुले सौदे हैं। इसका मतलब ये बिल्कुल साफ है कि यहाँ पे मंदड़िए भी हैं, तेजड़िए भी हैं। जैसे ही मंदी के सौदे कट जाएंगे, इसका मतलब तेजी आ सकती है, और जैसे ही तेजी के सौदे कटेंगे, इसका मतलब मंदी और आ सकती है। इसलिए दस हजार पे दोनों का एक्शन बहुत है। ये दोनों ही इस दस हजार की कॉल पुट में अपने आप को पैसा बनाने के लिए उतरे हुए हैं। Real estate, infra, oil marketing, metals, ये कुछ एक सेगमेंट है जो कि आज दबाव में है। इन, इनमें किसी तरह का कोई खास पुल बैक या सपोर्ट नहीं देखने को मिल रहा। हाँ, ऑटो सेल्स के जो कुछ एक नंबर आए, जैसे कि मारुति के नंबर, जैसे कि बजाज ऑटो के नंबर, इन्होंने काफी हद तक अपने आप को मजबूत किया है। लेकिन अभी क्योंकि डिस्काउंटेड है काफी हद तक, कोई एक्स्ट्रॉर्डनरी नंबर्स नहीं आए, इस वजह से ये बाजार की भी ज्यादा हेल्प नहीं कर पा रहे हैं। उसी रेंज में रख रहे हैं जिस रेंज को कल तोड़ के मार्केट एक सेकेंड लेग रैली में आ चुका है। मेरे साथ तीन खास मेहमान हैं जिनसे हम चर्चा करेंगे। आपके सामने ग्राफिक्स के फॉर्म में ये सब चलता रहेगा कि कौन से शेयर बढ़ने वाले हैं, कौन से शेयर गिरने वाले हैं, ताकि आप ये सब देख पाए, जान पाए, समझ पाए। तीन मेहमान जो मेरे साथ हैं जिनसे हम चर्चा करेंगे, उसमें आशीष चतुर्मोता हैं, मेरे साथ स्टूडियो में जुड़े हैं, मेरे साथ चंदन तापड़िया भी हैं और फोन लाइन से मेरे साथ पुष्कर राजकनितकर भी हैं। उनसे भी हम बातचीत करके जानेंगे कि सौदे कौन से बनाने चाहिए।
आशीष, शुक्रिया समय देने के लिए। आपकी और हमारी लगातार बातचीत होती रहती है आशीष। एक चीज़ हमने निकाला था कि शायद बाजार थोड़ा नहीं कमज़ोर होगा, लेकिन अनफॉर्चुनेटली मार्केट दो दिन से कुछ इस तरह के मोड में चला गया जहाँ पर उसने अनएक्सपेक्टेड गिरावट दिखाई। आज सुबह हेमंत भी ये कह रहे थे कि बाजार में 10,400 नहीं टूटा, ये चिंता की बात नहीं है, 10,300 टूट गया ये चिंता की बात है। अब आप मेरे को बताएं करना क्या है Nifty पर सर?
गुड आफ्टरनून डिम्पी। बिल्कुल देखिए 10,300 एक बहुत अहम लेवल था जिसकी बात हम भी कर रहे थे कि 10,300 अगर से ब्रेक नहीं करता और ये कंसोलिडेट भी होता है तो कोई बड़ी बात नहीं, पर क्योंकि इसने 10,300 के लेवल्स को ब्रीच किया। पर एक चीज और इंपॉर्टेंट है डिम्पी, ये जो 10,300 के लेवल कल ब्रीच हुए ये एक्सपायरी के दिन पे हुए, तो इसको ध्यान में रखते हुए मुझे लगता है कि कल का जो लो है वो काफी काफी क्रिटिकल रहेगा। अब यहाँ से 10,200 के आसपास का जो एक लो Nifty ने बनाया था उसको अगर से Nifty फ्यूचर्स के अंदर में 10,215 200 के आसपास के लेवल्स अगर से अब ये वापस से ब्रेक करता है तो मुझे लगता है कि एक दबाव की स्थिति बन सकती है।
हम्म
मैं ये फ्यूचर्स के लेवल की बात करूं, 10,200 के स्तर अगर से ब्रेक होते तो शायद एक वापस दबाव हमें देखने को मिले। और जैसा आप कह रहे थे कि 10,000 की पुट पे एक बहुत बड़ी एक्टिविटी हो रही है, तो 10,200 के नीचे अगर से कहीं कोई रीजनेबल सपोर्ट आएगा तो फिर वो शायद सीधे 10,000 के आसपास ही आए, बट 10,200 बहुत क्रिटिकल है।
ठीक है,
अगर से लेवल्स नहीं ब्रेक होते और 10,260 70 के लेवल ऊपर में क्रॉस होते तो मुझे लगता है एक अच्छी शॉर्ट कवरिंग के भी चांस बाजार उस सिचुएशन में बना सकता है।
एक एक लेवल को आप नोट कीजिए। दस हजार अब तीन सौ टूटने के बाद एक अहम सपोर्ट है, ये टर्न अराउंड वाला सेगमेंट भी है। अगर यहां से कमजोर हुए तो दस हजार की जो कॉल प्रोटेक्टिव है वहां तक जा सकता है बाजार। तो आप थोड़ा सा ध्यान देके इसमें आप काम कीजिए। इसमें दस हजार चार सौ की कॉल, दस हजार तीन सौ की कॉल ये टूट रही हैं। इसका मतलब ना ही ट्रेडर दस हजार तीन सौ को पसंद कर रहे हैं, ना ही दस हजार चार सौ को पसंद कर रहे हैं, इससे छूट छूट के बाहर आ रहे हैं, वो कंफर्ट नहीं समझ रहे अपना, इसलिए बाजार वहां तक जा नहीं रहा। ये ऑप्शंस का डाटा बहुत हद तक इंडिकेट करता है। ठीक है, अब आपको रिटर्न कार्ड दिखाते हैं। ये रणनीति आपको बार-बार शेयर्स हम इसलिए बताते हैं ताकि आप भी इस तरह का पोर्टफोलियो अपना बना पाए इंट्राडे बेसिस पर। जैन इरिगेशन आज सुबह सुबह एक रिकमेंडेशन दी, थोड़ी देर पहले भी हमने आज का सौदा में भी जैन इरिगेशन को रखा। ये सुबह हेमंत की कॉल थी, साढ़े पंद्रह हजार रुपये आपको गेन आया। fortis को लेकर हम जो एक खबरें हमने आपको बताई वो अलग है, लेकिन ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी भी हम आपके सामने नहीं छोड़ते हैं। आज ब्रजेश ने हमको एक fortis की कॉल दी थी, खुलने के बाद पांच हजार रुपये का फायदा हुआ था। आपको फायदे से मतलब है, जानकारी भी और ट्रेडिंग भी, दोनों का फायदा आपको fortis से मिल रहा है। fortis की जितनी खबरें हैं वो भी सब आपके सामने और उसका ट्रेड भी आपके सामने। tata global 290 की कॉल, शेयर चला हुआ था, सोचा कि कुछ ऑप्शंस मिल जाए, ऐसी ऑप्शन मिल गई जिसमें आज पैसा बन सकता था, आपने बनाया होगा। साढ़े तीन हजार रुपये आपको यहां से भी आए। तो जो हमारी कोशिश रहती है कि बीस हजार कम से कम आप तक पहुंचे जरूर, वो इस बार फिर से पहुंचे हैं। तो उम्मीद करते हैं ये बेहतर रिटर्न कार्ड हम और भी बनाते हुए चलेंगे। अब कुछ स्टॉक स्पेसिफिक रणनीति को शुरू करते हैं, जानने लगते हैं कि आज के शेयर्स कौन से हैं। तो चंदन एक काम करें, आप थोड़ी देर पहले से ही बैठे हैं तो आप मेरे को अपने दोनों शेयर्स बता दीजिए जो भी आप रिकमेंड करना चाहते हैं, उसके बाद मैं आपको फ्री कर दूंगा सर। आपके दोनों शेयर चंदन।
यहाँ पे titan रहेगा।
हम्म।
देखिए ओवरऑल काफी स्ट्रॉन्ग काउंटर है। लास्ट सीरीज में एक शार्प मूवमेंट देखने को मिला था और अभी भी रोल ओवर पॉजिटिव है और इंडिकेट कर रहा है कि अपमूव बरकरार रहेगा। आज न्यू सीरीज का पहला दिन है और 11 परसेंट से ज्यादा के ओपन इंटरेस्ट एडिशन हुआ है, तो कहीं ना कहीं पॉजिटिव बायस यहाँ पे वर्क कर रही है और थोड़ा सा भी अपमूव आता है तो ये हाईएस्ट डेली क्लोजिंग के लिए तैयार हो जाएगा। पॉजिटिव प्राइस पैटर्न है और मेरा मानना है कि अपमूव बरकरार रहना चाहिए। तो स्पॉट में 810 के स्टॉप लॉस से 840 बयालीस तक के टारगेट यहाँ पे बनेंगे। दूसरा ट्रेड यहाँ पे NMDC का है। इस स्टॉक ने देखें एक ट्रायंगल ब्रेकआउट का, ट्रायंगल पैटर्न का ब्रेकआउट दिया और साथ में एक लोअर डिग्री चार्ट पे हेड एंड शोल्डर भी बन रहा है। पिछले दो दिनों से शानदार वॉल्यूम के साथ अपमूव आ रहा है और पॉजिटिव ट्रिगर भी इस काउंटर को मिल रहा है, तो यहाँ पे पॉजिटिव रणनीति बरकरार रहेगी। हमारा मानना है कि 137 138 तक के टारगेट ऊपर में बनने चाहिए, तो ट्रेडर्स यहाँ पे भी 127 के स्टॉप लॉस से खरीदारी कर सकते हैं।
ठीक है, एक तो NMDC. अच्छा, ये शेयर आप दो दिन से नोटिस कर रहे होंगे, जब आयरन ओर के दाम बढ़ने की खबर आई थी ना, सबसे पहले Zee Business ने आपको बात रखी थी कि आयरन ओर के प्राइसेस बढ़ रहे हैं और इसका फायदा सिर्फ एक एक घंटे का ट्रेड नहीं है, बल्कि ये हो सकता है एक दो दिन तक NMDC को चलाए। ये परसों की खबर थी, मेरे को अच्छी तरह से याद है, आपको भी याद होगा। कल भी शेयर चला, आज भी शेयर चल रहा है और अभी भी सलाह मिल रही है कि NMDC पे एक बार सौदे खड़े किए जा सकते हैं। तो चंदन की रिकमेंडेशन है 137 का स्टॉप टारगेट है, इसमें 127 का एक स्टॉप लॉस है। चंदन की जो दूसरी ट्रेड है वो भी आप नोटिस कीजिए, उन्होंने कुछ फाइनेंशियल काउंटर्स भी वहां पे दे रहे हैं जहां पे उनका थोड़ा सा व्यू पॉजिटिव बनता है। कंजम्पशन वाले शेयर्स भी हैं जिसमें titan 840 का टारगेट, 810 का स्टॉप। चंदन कोई ऑप्शन का सौदा है?
जी नहीं, देखें बाजार में वॉलेटिलिटी बढ़ चुकी है और यह सीरीज का पहला दिन है, तो मेरे हिसाब से सेलेक्टिव स्टॉक स्पेसिफिक बेट ही रखना यहाँ पे बेहतर रहेगा।
ठीक है, ज्यादा बेहतर है, बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ज्यादा ट्रेड लेके क्यों सिरदर्द बढ़ाएं, अगर पैसा आना नहीं, रिस्क बढ़ना है तो क्यों उसके अंदर जाएं। यही दो सिलेक्टिव ट्रेड है चंदन की तरफ से अपने क्लाइंट्स को भी दे रहे हैं। आप अगर मोतीलाल के ओसवाल का क्लाइंट होल्डिंग नहीं रखते, नहीं है कंपनी से जुड़े हुए, यही Zee Business का फायदा है कि खाता एक जगह 10 ब्रोकिंग हाउसेस की कॉल्स इकट्ठी होकर आपके पास आ जाती हैं। NMDC और titan, इन दोनों पे ध्यान रखें। Nifty पे उनका व्यू जो है वो बिल्कुल अभी रेंज में रहने का है, दस हजार दो सौ का सपोर्ट है। आशीष, आपके शेयर्स भी चाहिए होंगे, आपके शेयर्स कौन से हैं?
जी देखिए, सबसे पहले पिक मेरी होगी जैन इरिगेशन की, जिसको मैंने इस हफ्ते के मंडे को भी रिकमेंड किया था, तभी एक सौ पाँच रुपए के आसपास चल रहा था। हमने तभी कहा था कि ये 140 150 के पोजिशनल टारगेट्स अब जैन इरिगेशन में देखने को मिल सकते हैं।
डन।
और अभी भी मुझे लगता है आज चार परसेंट का जिस तरह से ओपन इंटरेस्ट हुआ है एडिशन और एक मंथली ब्रेकआउट 120 के स्तर के ऊपर देखने को मिल रहा है, तो 118 की एक स्टॉप लॉस से इमीडिएट टारगेट्स 128 होंगे। पर जैसा मैंने कहा कि अगर से एक से दो महीने का व्यू रखेंगे तो शायद 150 की के लेवल्स भी जैन इरिगेशन के अंदर हमें देखने को मिल सकते हैं। दूसरी पिक होगी मेरी पिरामल इंटरप्राइजेस के अंदर, जहां पर पे आज छह परसेंट का ओपन इंटरेस्ट में इजाफा है और वीकली एक ब्रेकआउट अट्ठाईस सौ के लेवल के ऊपर ये स्टॉक दिखा चुका है, तो सत्ताईस के स्टॉप लॉस से पीएल में Buy कीजिए पिरामल एंटरप्राइजेस में, और ऊपर में 2930 तक की अपसाइड पिरामल एंटरप्राइजेस के अंदर देखने को मिल सकती है। एक स्टॉक जो मुझे और आ, काफी अच्छा नजर आ रहा है वो है महिंद्रा महिंद्रा फाइनेंशियल्स का, जहां पर पे हमने आज बहुत सिग्निफिकेंट एक ओपन इंटरेस्ट का एडिशन देखा है। तो इस स्टॉक के अंदर में 440 के आसपास एक स्टॉप लॉस रखना होगा और ऊपर में मुझे लगता है पोजिशनली 475 480 के लेवल्स महिंद्रा महिंद्रा फाइनेंशियल्स भी दिखा सकता है।
ठीक है, तीनों शेयर है, लेकिन जैन इरिगेशन देख के अच्छा लग रहा है कि सुबह भी हमको पैसा बना, आज हमने आज का सौदा में हमने भी डिटेक्ट किया। आशीष का भी पसंदीदा शेयर है जैन इरिगेशन, और थोड़ी देर पहले चंदन से भी एक कॉलर ने सवाल पूछा था जैन इरिगेशन के बारे में। एक सौ अट्ठाईस रुपये का टारगेट है, नौ हजार का इसका लॉट साइज है, तीन रुपए का मतलब भी सत्ताईस हजार रुपये बनते हैं इसके अंदर। इस सौदे को ध्यान रखिएगा। पीरामल एंटरप्राइजेस के एक बार मैं आपको टारगेट वापस बता देता हूँ, थोड़ा ग्राफिक्स में गड़बड़ थी उसमें। उसमें आप जो टारगेट है उनतीस सौ तीस का है और सत्ताईस सत्तर का स्टॉप लॉस है। उनतीस सौ तीस का पीरामल एंटरप्राइजेस का टारगेट, सब buy call given by Ashish, सत्ताईस सत्तर का एक स्टॉप लॉस है। अभी आपके सामने वो ग्राफिक्स आएगा, नोट कीजिएगा। मैं अभी आपके सामने देखिए पेन रखता हूँ और कागज रखता हूँ ताकि नोट कर सके, और ये सौदे बड़े काम के होते हैं। ये इतनी डीप रिसर्च है, <clears throat> अगर ये पेड कर दी जाए तो आपके काफी पैसे खर्च हो जाए। तो उनतीस सौ तीस का टारगेट है, सत्ताईस सौ सत्तर का एक स्टॉप लॉस रखें, आशीष की रिकमेंडेशन है। अच्छा आशीष, कुछ एक ऑप्शंस के सौदे भी मैं आपसे पूछना चाहूंगा, एक बार देख लीजिएगा। मैं इस बीच पुष्कर से जुड़ के उनके ट्रेड जान लेता हूं। पुष्कर, शुक्रिया समय देने के लिए, माफी चाहता हूं थोड़ा लेट से आपके पास आ रहा हूं, आपको काफी देर से मेरी टीम ने कनेक्ट कर रखा था, शायद आपका फोन भी डिस्कनेक्ट हो गया है। कोई बात नहीं, आपको वापस कनेक्ट कर लेते हैं। इन बिटवीन हम ये काम करते हैं, एक बार जरा मार्केट पे वापस लौटते हैं कि कुछ क्या बदलाव हुआ है, कुछ Nifty में कुछ हुआ है। यस, Nifty टूटा है, ये दस हज़ार दो सौ को तोड़ चुका है, अब दस हज़ार एक सौ अट्ठासी पे आ चुका है। ये आज की क्लोजिंग नहीं होनी चाहिए, अगर हो गई तो ये वीक क्लोजिंग मानी जाएगी। बाजार इस समय थोड़ा सा कमजोर हुआ, ये Sensex भी करीब 123 पॉइंट है, ये इंट्राडे लो पे आ गया। एक बार जरा बैंक Nifty भी आप दिखा सकते हैं, क्योंकि कल भी इसने एक बड़ा सेलिंग में काम किया था, आज भी ये फ्लैट है, इसने पार्टिसिपेशन नहीं किया। देखिए पच्चीस हजार का इंडेक्स है, सात पॉइंट है, वो दस हजार का इंडेक्स है, वो सैंतीस पॉइंट है। तो मार्केट के अंदर ज्यादा गिरावट है, सिर्फ बैंकिंग stocks को इसके लिए नहीं मापा जा सकता कि इन्हीं की वजह से गिरावट आ रही है। अच्छा, जहां जहां से गिरावट आ रही है जरा वो शेयर भी नोट कीजिए, कौन कौन इसको तोड़ रहा है। इसको तोड़ रहा है कोल India, ये इंडेक्स का हिस्सा है। इसको तोड़ रहा है GAIL, ये इंडेक्स का हिस्सा है। इसको तोड़ रहा है HCL Tech, India Bull Housing, ये सभी शेयर दिन के निचले स्तरों पे। इसको तोड़ रहा है sun pharma, इसको तोड़ रहा है वेदांता, इसको तोड़ रहा है इंफोसिस, करीब एक परसेंट की गिरावट है। सभी शेयर इंडेक्स के लूजर्स हैं। अब कुछ एफ एंड ओ के लूजर्स भी बताता हूं जो वेटेज के हिसाब से भी इंपॉर्टेंस रखते हैं। टूट रहा है केपीआईटी, टूट रहा है वोल्टास दिन के निचले स्तर पर। वोल्टास थोड़ी देर पहले हमने डिस्कस भी किया था साढ़े बारह बजे, हमारे मेहमान ने हमको बताया था कि वोल्टास शॉर्ट किया जा सकता है, तीन परसेंट नीचे आ चुका है, उस समय डेढ़ दो परसेंट था। एक टूट रहा है Tech Mahindra, Tata Power, IRB, Escorts, number आने के खराब बावजूद भी एस्कॉर्ट्स में क्लियर कट प्रॉफिट बुकिंग हुई है। ये दो ढाई परसेंट नीचे आ गई, इनके ट्रैक्टर की बिक्री अच्छी आई थी फिर भी कमजोर गया ये। तो ज्यादातर शेयर इस समय दिन के निचले स्तरों पर आके ट्रेड कर रहे हैं। पुष्कर बताएँगे अपने शेयर्स?
दो तरफ का मूवमेंट करना जरूरी है, ऐसा नहीं कि खाली Buy करके या Sell करके चले। अभी एक इम्पोर्टेंट सपोर्ट जोन जो बाजार के लिए है वो करीब 10,100 का है, तो वहाँ मेरे हिसाब से एक आध बाउंस बैक वहाँ से आ सकता है। इसके चलते हुए जो स्ट्रॉन्ग स्टॉक है इसमें हमने अपोलो हॉस्पिटल चुना है, 1145 के नजदीक अभी फिलहाल चल रहा है, ऊपर में करीब 1175 का इसमें लक्ष्य होगा और इस ट्रेड के लिए ग्यारह सौ उनतीस का स्टॉप लॉस ठीक रहेगा। ओवरऑल देखा जाए तो एक अच्छी खासी डिलीवर्ड क्वांटिटी कल इसमें मार्क हुई है और ओवरऑल सेटअप भी अच्छा है क्योंकि रोल ओवर्स इतने ज्यादा हुए नहीं है।
यस हम्म
मैं मानता हूँ कि इसमें ऊपर की तरफ जगह बन सकती है।
ठीक है
दूसरा शेयर जो हम शॉर्ट करने की सलाह दे रहे हैं वो है आईओसी। एक तो within the energy pack profit booking दिख रही है, आ, नीचे की तरफ करीब तीन सौ बहत्तर का इसमें लक्ष्य होगा और ऊपर की तरफ 403 का एक स्टॉप लॉस रखना लाजमी बनता है।
हाँ। ठीक है। पुष्कर कोई ऑप्शन का सौदा है?
एक पेट्रोनेट में भी थोड़ी बहुत एक मंदी के आसार दिख रहे हैं, तो 245 का जो पुट है वो करीब छह रुपए के नजदीक आ रहा है।
अच्छा।
नीचे की तरफ जब भी ये मूवमेंट आएगी तो करीब 10 से 11 का इस प्रीमियम में शायद बढ़ोतरी होगी और इस ट्रेड के लिए चार रुपए का एक स्टॉप लॉस रखना ठीक रहेगा।
ठीक है, चार रुपए का एक स्टॉप लॉस, दस रुपए का टारगेट, छह में सौदा प्लस करना है। आने के लिए दो गुना भी हो सकता है पैसा और जाएँगे सिर्फ दो रुपए यहाँ से। अच्छा, ये कैसे होगा ट्रेड एक बार जानिए। पुट ये मंदी का एक सिंबॉलिक मीनिंग है, यानी कि ऑप्शन ट्रेड करते हैं जब पुट का मतलब है कि वीकनेस है। यहाँ पे पेट्रोनेट को दिसंबर की पुट लेने का मतलब कि इसके मंदी को खरीद रहे हैं। अभी 245 वाली मंदी खरीद रहे हैं हम, आप वैसा समझे, बिल्कुल देसी भाषा है। और इसमें दस रुपए का टारगेट होगा आपका, छह रुपए भी आपको मिल जाएगी, चार रुपए का आपको स्टॉप लॉस रख लेना है। ये 245। अच्छा, इसमें एक और चीज कीजिए, अगर आपके टर्मिनल पे ना ऑप्शन के सौदे नहीं आते हो तो अपने फाइनेंशियल एडवाइजर्स को बुलाइएगा, वो आपके टर्मिनल पे लगा देगा ऑप्शन के सौदे। वो बहुत ईजी होता है, आजकल सभी लोग ऑनलाइन भी करते हैं। और एक और चीज है, ये कम पैसे में कम जोखिम वाले ऑप्शंस के सौदे होते हैं, इसलिए हम जानबूझ के गेस्ट से कहते भी हैं कि आप ऑप्शन के सौदे जरूर बताएँ। अभी जैसे हम आशीष से भी एक सौदा जानने वाले हैं, आपने पेट्रोनेट एलएनजी जान लिया 245 की पुट, आशीष अब आपका सौदा चाहिए ऑप्शन का एक।
Uh, मैं डिम्पी जाना चाहूँगा, अगर से ऑप्शन ही करना है तो मुझे लगता है एक सौ पच्चीस रुपए की जो जैन इरिगेशन की कॉल है जो आपको चार रुपए के आसपास मिल रही है, चार चार बीस पे, वो ले लीजिए।
ओके
दो रुपए का, ढाई रुपए का स्टॉप लॉस होगा और ऊपर में मुझे लगता है ये जो ऑप्शन है ये आठ से नौ रुपए तक ऊपर जाते हुए देखने को मिल सकती है।
ठीक है, एक काम कीजिए आप जैन इरिगेशन, अभी हमने भी एनालिसिस किया, चंदन भी बता के गए अभी हमारे साथ, आशीष ने भी हमको बताया, और शेयर आपके कार्यक्रम में आपके सामने चला। मेरे को याद है एक सौ बीस रुपया पचास पैसे साठ पैसे शेयर था, अभी इसका फ्यूचर 122 हो चुका है, क्योंकि प्रीमियम है 25 पैसे का, तो इसका मतलब जो कैश है वो करीब एक सौ इक्कीस रुपए पचहत्तर पैसे के आसपास आ चुका है। एक से सवा रुपए तक का गेन आ चुका है। ये 9000 का लॉट है इसका जैन इरिगेशन का। 50 पैसे भी मिले तो साढ़े चार हजार रुपए का गेन आपके पॉकेट में आ चुका है जैन इरिगेशन से। अब आप सीधा फ्यूचर नहीं लेना चाहते, ऑप्शन ले लीजिएगा। 125 की कॉल है, प्लस करनी है आपको, यहां पे ध्यान रखा जा सकता है। ये फ्यूचर का आंकड़ा है, 125 की कॉल सबसे ज्यादा एक्टिव कॉल है जैन इरिगेशन की, वो प्लस कर लीजिएगा। जैन इरिगेशन ऑलमोस्ट अब अच्छा रिकवर करने की कोशिश कर रहा है, तो हमारी कोशिश है कि बेहतर से बेहतर शेयर आपको बताएं। अच्छा, कुछ एक ना मोमेंटम वाले शेयर्स भी हैं, मैं आपको सिर्फ बता देता हूं, उसका एक ब्रेक लेने का वक्त भी हो गया मेरा, तो एक ब्रेक लेना होगा, उसके बाद हम आगे के शेयर भी डिस्कस करेंगे। लेकिन मोमेंटम वाले शेयर्स जरा देखिए, टाटा पावर टूट गया, डे लो पे आ गया, कंटेनर कॉर्पोरेशन टूट के डे लो पे आ गया, पेट्रोनेट जिसकी बात हो रही है वो डे लो पे है, डीएलएफ डे लो पे है। ये सभी शेयर इस समय डे लो पे है। जहां पे तेजी है, जहां पे तेजी है, जो Nifty के अलावा वाले शेयर्स हैं उसमें सेल साढ़े तीन परसेंट ऊपर है, NMDC दो परसेंट ऊपर है, इंडिगो दो परसेंट ऊपर है और मैरिको करीब दो परसेंट ऊपर है। यहाँ से कुछ मोमेंटम वाले शेयर्स हैं ये भी अच्छा। इनको शेयर को देखने से पता लगता होगा कि आपको ये शेयर के बारे में कुछ पढ़ना है, कुछ जानकारी है, कुछ ट्रेड लेना है, इसलिए मैं आपके सामने सभी शेयर्स रखता हूँ। मार्केट में तो खैर थोड़ा गिरावट अभी भी है, हावी है गिरावट, सैंतीस अंकों का नुकसान है, दस हज़ार दो सौ के नीचे है। stocks कुछ आपके सामने रख रहे हैं जहां पे ट्रेड लिया जा सकता है। आ, एक दो शेयर और पूछते हैं। आशीष, ये कुछ एक जरा कैश के शेयर देखिए, एक बार ना आप हमको के एस बी पंप बता रहे थे, आपने हमको बताया था जे एम सी प्रोजेक्ट, आपके जो शेयर्स थे उसमें एक बार आपने डालमिया भारत भी बताया था हमको, पनेशिया बायोटेक बताया था। ये सभी शेयर हमको इसलिए याद है क्योंकि उन्हें बहुत बेहतर रिटर्न दिए हैं। एक शेयर हमको और याद कराइए जो कि बहुत बेहतर रिटर्न दे।
Uh, बिल्कुल, देखिए इसके अंदर में सबसे पहले तो केएसबी पंप्स की एक बात करूँ तो ये सेवन थर्टी पे हमने रिकमेंड किया था। अभी भी मुझे लगता है कि इस स्टॉक के अंदर एक अच्छी बढ़त हमें आने वाले समय में देखने को मिलेगी। स्टॉक कहीं ना कहीं एक हज़ार के स्तरों को क्रॉस कर सकता है। तो ये इस एग्जिस्टिंग जो पोजीशन है उसमें मुझे लगता है केएसबी पंप्स काफ़ी अच्छा नजर आ रहा है। एक स्टॉक जो मुझे आज काफ़ी अच्छा लग रहा है वॉल्यूम से, पैटर्न के नजरिए से, वो है डॉलर इंडस्ट्रीज। बहुत अच्छा कंसोलिडेशन पिछले करीब करीब छह महीनों से स्टॉक में हमें होते हुए देखने को मिला है। मुझे लगता है इस स्टॉक में अगर से साढ़े चार सौ रुपए का एक स्टॉप लॉस रखे जो कि मौजूदा स्तरों से बीस रुपया का है, तो मुझे लगता है इस स्टॉक में कम से कम सौ रुपए तक की बढ़त आने वाले समय में हमें देखने को मिल सकती है। तो 570 580 के टारगेट्स आने वाले मैं समझता हूँ एक से दो महीने के अंदर में डॉलर इंडस्ट्रीज के अंदर में मौजूदा स्तरों से हमें देखने को मिल सकते हैं। और एक स्टॉक जो और मुझे कैश सेगमेंट में काफी अच्छा नजर आ रहा है वो है किर्लोस्कर ब्रदर्स। इस स्टॉक में भी अगर से आप देखेंगे तो आज बहुत अच्छे वॉल्यूम्स के साथ ये रिकवरी देखने को मिली है।
ठीक है हम्म।
आज बड़ा बड़ा जरूर है, पर मुझे लगता है जिस तरह का ये पैटर्न है उसको देखते हुए 265 का एक स्टॉप लॉस रखना चाहिए और ऊपर में साढ़े तीन सौ रुपए तक के टारगेट्स किर्लोस्कर ब्रदर्स में हमें देखने को मिल सकते हैं।
ठीक है, ये कुछ एक पर्टिकुलर शेयर्स हैं जिस पे ध्यान रखें। एक न्यूज़ फ्लैश भी आप देख पा रहे होंगे नीचे, ब्रेकिंग न्यूज़ है, खबर ये कि मैक्स हॉस्पिटल पर गंभीर आरोप लगे हैं। fortis के बारे में लगातार हमने आपके सामने जानकारी रखी, बाद में सरकार भी जागी, सरकारी नुमाइंदे भी जागे और पड़ताल हुई। अब खबर ये आ रही है कि मैक्स हॉस्पिटल का जो शालीमार बाग वाला मामला है, यानी कि शालीमार बाग में इनका हॉस्पिटल है, उसमें जीवित बच्चे को मृत बताकर परिवार को सौंप दिया। बच्चा जिंदा था, लेकिन उस हॉस्पिटल में जाँच के बाद ये बताया गया कि बच्चा मर गया है और परिवार को सौंप दिया गया। ये गंभीर आरोप लगे हैं। अब पुलिस इसमें जुट गई है। अस्पताल ने हालाँकि जिस डॉक्टर ने कंफर्म किया था कि बच्चा डेड है, उसको छुट्टी पे भेज दिया। आप इसी से गंभीरता लगाई अस्पताल की। मैक्स हॉस्पिटल अब वापस पुलिस की तफ्तीश में आ गया है। ये शालीमार बाग का मामला है। ये जो हॉस्पिटल का जो दादागिरी है या फिर ये कहें उनका जो इस तरह का रवैया है, उसको लेकर Zee Business बिल्कुल सचेत है और आपको आगे भी आगाह करेगा। fortis वाले मामले पर आपने जाना, देखा, सबसे पहले हमारी मुहिम थी और इस मुहिम का सरकार ने भी सरकार लिया, सरकार ने भी कहा कि मुहिम काफ़ी बेहतर थी और उन्होंने भी एक्शन लिया। अब मैक्स मैक्स में भी यही मामला उठ रहा है, बिल्कुल लापरवाही का मामला है। तो हमारी कोशिश होगी इस मामले से जितनी तमाम जारी जुड़ गए हैं, जुड़ी जानकारी हो वो आपसे जल्दी से जल्दी पहुंचाएँ। अब मेरे साथ रजत जुड़ चुके हैं Commodity market का आउटलुक लेके। रजत बताएँ।
थोड़ी खरीदारी तो है डिम्पी आज, चाहे प्रेशियस मेटल्स हो या फिर बेस मेटल या फिर क्रूड, हल्की तेजी मैं कहूँगा कि इस समय सेटअप के हिसाब से है। मेरे साथ आस्था जैन जी इस समय मौजूद हैं। आस्था नमस्कार, स्वागत है। बताइए आज सोने और चांदी पे ट्रेड कैसे कर सकते हैं?
सोने की अगर हम बात करें तो आज हमने यहाँ पे एक उछाल सोने की प्राइसेस में देखा है। गोइंग फॉरवर्ड इंट्राडे पर्सपेक्टिव से मेरी भी बाइंग की सलाह रहेगी। अगर दिसंबर वायदे की बाइंग कर, बात करें तो अट्ठाईस हजार नौ सौ के स्तर पर बाइंग की सलाह रहेगी। अट्ठाईस हजार सात सौ के स्टॉप लॉस के साथ पॉसिबल टारगेट उनतीस हजार दो सौ का रह सकता है। वहीं चांदी में भी दिसंबर कॉन्ट्रैक्ट में बाइंग की सलाह रहेगी। लेवल्स रहेंगे thirty seven four hundred, stop loss रहेगा थर्टी सेवन वन हंड्रेड का। टारगेट इसमें मेंटेन किया जा सकता है थर्टी सेवन एट हंड्रेड का।
ठीक है आस्था, एक क्रूड पे आज टारगेट स्टॉप लॉस बताइए और बेस मेटल में से सिर्फ एक कमोडिटी जो आप क्लोजली ट्रैक कर रहे हैं।
क्रूड की बात करें तो बेसिकली क्रूड में आज ये उम्मीद की जा रही है कि आज के ट्रेड में हमें एक उछाल देखने को मिल सकता है। जिस तरह से ओपेक ने भी यहाँ पे डिसाइड किया कि वो अपना आउटपुट आउटपुट कैप बढ़ा देगा एंड ऑफ 2018 तक, तो बाइंग की सलाह देना चाहूँगी 3690 पे 3610 के स्टॉप लॉस के साथ 3780 के टारगेट के लिए।
ठीक है,
वहीं कॉपर में भी बाइंग की सलाह रहेगी 440 के लेवल पे 430 के स्टॉप लॉस के साथ टारगेट रहेगा 447 का फरवरी कॉन्ट्रैक्ट में।
चलिए gold Buy, सिल्वर Buy, साथ ही साथ कॉपर और क्रूड पे भी Buy कॉल हेम सिक्योरिटीज की। बहुत शुक्रिया आपका मेरे साथ जुड़ने के लिए।